नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं तीन ऐसे स्टॉक के बारे में जिसमें टेक्निकली एक बड़ा रिवर्सल, एक बड़ा ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है और इसके टेक्निकल लेवल्स को ही डिस्कस करेंगे। फंडामेंटली हमने कई बार इन शेयरों को ऑलरेडी करा हुआ है, तो एपिसोड में आगे बढ़ें उससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें और डिस्क्रिप्शन के लिंक से चाहे तो अकाउंट ओपन कर लें, जिससे आपको एक्टिव ट्रेडिंग कम्युनिटी और लर्निंग ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा। इस किसी भी स्टॉक के बाजार के किसी भी स्टॉक के आपके क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स के माध्यम से जरूर पूछेंगे। तीन ऐसे स्टॉक जो बड़े ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। पहला स्टॉक है Ireda, जो लिस्टिंग के बाद से मल्टीबैगर शेयर रहा है। इस समय कुछ इंडिविजुअल न्यूज भी रहे हैं जहां 24,200 करोड़ के फंडरेज को लेकर के अप्रूवल मिला। कंपनी के Q4 के अपडेट्स काफी आउटस्टैंडिंग रहे। कंपनी के सर्किट 5% से 20% रिवाइज होते हुए दिखा। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी 12% की तेजी दिखे, लेकिन मुझे लगता है कि एक बड़ा ब्रेकआउट जो है Ireda स्टॉक जो कि 47,000 करोड़ के मार्केट कैप पे ट्रेड कर रहा है, वैल्यूएशन थोड़ा महंगा है, अपने सेक्टर के कंपैरेटिवली डबल के प्राइस अर्निंग रेशियो पे ट्रेड कर रहा है, लेकिन टेक्निकली एक ब्रेकआउट दिखा है। हमने इसके सजेशंस तो 120 के आसपास के प्राइस पर ही दिए थे, लेकिन टेक्निकली इसने 162 के लेवल को ब्रेकआउट कर दिया है। तो जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड है वो तो ठीक है, जो इस समय भी बाइंग करना चाहते हैं मुझे लगता है कि 148.50 के नीचे के स्टॉप लॉस को लगा करके 190, 200, 240 और मैक्सिमम 300 तक के जो लेवल्स हैं वो एक्सपेक्ट किया जा सकता है नेक्स्ट टू मंथ से लेकर के फाइव मंथ के ड्यूरेशन में। ब्लाइंडली बिल्कुल फॉलो नहीं करेंगे, खुद एनालाइज करें, खुद आपको बेटर लगे तो ट्रेड लें, वरना इग्नोर करेंगे। दूसरा स्टॉक जो है वो है Irfc. Irfc में इंडिविजुअल कुछ भी न्यूज नहीं है। बोर्ड में हमने देखा मैनेजिंग डायरेक्टर को रिप्लेस करा गया, उसको लेकर के अपडेट्स दिए, इसके अलावा कुछ भी अपडेट्स नहीं है। फंडामेंटली 1.92 लाख करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। रेलवे को फाइनेंस करने का कंपनी काम करती है। जहां देखेंगे तो जिस ट्रेन से आप जाते हैं वो चाहे पैसेंजर ट्रेन हो या फिर वो जो हम जिसमें सामान वगैरह जाया जाता है, वो सभी बोगी वगैरह जो आप देखते हैं, जो कंपार्टमेंट होता है, वो सब लीज पे देने का काम करती है। तो Irfc भी देखें तो लगभग 200 के प्राइस से ऑलरेडी ब्रेकडाउन हुआ है 35-40% का, और 120, 140 के आसपास के लेवल्स पे इसने लोअर लो लोअर हाई के जो लेवल्स थे उसको ब्रेकआउट करा।
और मुझे लगता है कि 128, 125 के स्टॉप लॉस को लगा करके 174 और 200 तक के पोटेंशियल टारगेट IRFC में एक्सपेक्ट किया जा सकता है, क्योंकि थ्री टाइम्स इस स्टॉक ने 130 के लेवल को रिट्रेस कर चुका है। तीसरा स्टॉक है रिलायंस पावर। रिलायंस पावर में डेट के रिकंस्ट्रक्शन को लेकर के काफी न्यूज आते दिखी और कंपनी कह रही है कि इस फाइनेंशियल ईयर में हम खुद को डेट फ्री कर लेंगे। क्वार्टरली नंबर्स काफी बेहतर नहीं रहे, जिसके कारण स्टॉक 32 से ब्रेकडाउन करा और लगभग लगभग 18 तक के लोअर लेवल 35% की करेक्शन दिखी। लेकिन डेट के रिकंस्ट्रक्शन के बाद इस स्टॉक में एक अच्छी रिकवरी रही, लगभग पिछले सेवन टू टेन डेज में 35% की तेजी दिखी। अब ये 32 के लेवल को ऑलरेडी ब्रेकआउट कर चुका है। पोटेंशियली 40 से लेकर के 52, 55 तक के लेवल्स रिलायंस पावर में एक्सपेक्ट किया जा सकता है। वैल्यूएशन वाइज ये कंपनी ठीक ठाक है और इसके वीकनेस 26 के नीचे ही दिखेगी। तो ये तीन स्टॉक मुझे लगता है कि पोटेंशियली यहां से एक बड़ा ब्रेकआउट कर सकता है।